Hello everyone, my name is Alka. Welcome to my YouTube channel Alka Jangid. कैसे हैं आप सब? I hope आप सब बहुत अच्छे होंगे। आज का जो वीडियो है वो एक और DIY skin care से रिलेटेड है। अगर आपके face पे भी पिंपल के मार्क, आपके face पे ग्लो नहीं है, डल हो गई है आपकी स्किन, और अगर आपको पिगमेंटेशन है, ठीक है, तो इन सबको रिकवर करने के लिए आज का जो मास्क है वो बहुत ज़्यादा मैजिकल है। एंड इसमें आपको ना तो स्क्रबिंग करनी है, ना क्लिनजिंग करनी है, ना टोनिंग करनी है, ना आपको वाइटनिंग मसाज क्रीम apply करनी है। ये हर चीज़ का सब्स्टिट्यूट है। आपको सिर्फ इस पैक को लगाना है और आपके face पे ग्लो अपने आप आएगा। और जैसे जैसे आप इसको लगाएंगे वीक में 2 टाइम्स, ठीक है, या फिर आप अगर टाइम नहीं है तो वीक में 1 बार भी लगा सकते हैं, तो आप अपने face पे विजिबल डिफरेंस देखेंगे। और ये DIY है तो कोई केमिकल नहीं है इसमें, बिल्कुल नेचुरल। वीडियो जरा भी अच्छी लगी तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा एंड बेल बटन को हिट करना बिल्कुल ना भूलना। चलिए स्टार्ट करते हैं आज का जो वीडियो है हमारा। गाइस, सबसे पहले हमें जो चाहिए होगा वो होगा रो मिल्क। एंड मैंने यहाँ पे गाय का दूध लिया है, आप भैंस का दूध भी ले सकते हो, ऐसा कुछ नहीं है, बस रो मिल्क होना, या टोन्ड भी ले सकते हो, फुल क्रीम भी ले सकते हो, ठीक है। तो मैंने यहाँ पे 1 स्पून के करीब लिया है, अगर आप देख पा रहे होंगे, ठीक है। और उसमें थोड़ी सी मलाई भी है, मैंने रो नहीं लिया था क्योंकि मैं भूल गई थी उसको रखना। तो मैंने क्या किया है, मैंने उबला हुआ काव का मिल्क ही लिया है और उसमें मलाई थी थोड़ी सी। वैसे तो काव के मिल्क में ज़्यादा नहीं आती है, तो ये इतनी के करीब होगी थोड़ी सी, तो आप उसको लेंगे। और उसमें मैंने 1 स्पून भर के जो है वो डाला है राइस फ्लावर, यानी चावल का आटा, सॉरी, तो चावल का आटा आप इसके अंदर 1 चम्मच डालेंगे। और ये इस तरीके की स्पून है जो हम डेली में यूज़ करते हैं, ठीक है। 1 स्पून आपको चावल का आटा और 1 या 1.5 चम्मच के करीब आप रो मिल्क ही लीजिएगा। प्लीज़ मैं आपको बोलूँगी, आपको अगर ज़्यादा बेनिफिट चाहिए आपके face पे जब आप इसको apply करेंगे तो आपको खुद विजिबल डिफरेंस दिखेगा, एकदम से स्किन जो है वो क्लीन होगी। और जो आपको ओपन पोर्स होते हैं ना यहाँ पे, ये भी आपके धीरे धीरे चले जाएंगे। ये तो मैं गारंटी ले रही हूँ आपकी इस चीज़ की, ठीक है। आपको इन दोनों चीज़ में क्या करना है, आधा चम्मच हनी ऐड करना है, ठीक है, बस ज़्यादा कुछ नहीं है। 2 चीज़ ये हैं और एक आपको आधा चम्मच हनी ऐड करना है। और इसमें क्योंकि मुझे पिंपल्स वगैरह एक आधा होता रहता है, तो उसके लिए मैं क्या यूज़ कर रही हूँ, गुड वाइब का टी ट्री जो ये है एसेंशियल ऑयल है, आप देख सकते हो। आप अपने स्किन के अकॉर्डिंग कोई भी एसेंशियल ऑयल ले सकते हैं या इसको स्किप भी कर सकते हैं। ज़रूरी नहीं है कि आपको ये मैंडेटरी है कि इसको डालना ही डालना है। आप इसको ख़रीदें, आप नहीं चाहते हो ख़रीदना तो आप सिर्फ इन तीनों को भी यूज़ करके अपने face पे apply कर सकते हैं। अगर आप लेना चाहते हैं, अगर ज़्यादा पिंपल हैं तो आप एसेंशियल ऑयल डाल के 2 ड्रॉप्स डाल सकते हैं, आपको अच्छा रिजल्ट मिलेगा।
और या फिर आप नीम, तुलसी, मतलब जो भी आपको अपनी स्किन में प्रॉब्लम दिखती है, तो मैं टी ट्री का यूज़ करती हूँ। तो क्योंकि पिंपल्स वगैरह के मार्क जो है वो रह जाते हैं तो मैं इसे डाल लेती हूँ 2 ड्रॉप्स, ठीक है। तो अब स्टार्ट करते हैं कैसे हमें इसको apply करना है, किस तरीके से मसाज करनी है, क्या करना है। उससे पहले मैं आपको दिखाऊंगी कि मेरा स्किन जो है वो किस तरीके के, मैं आपको जूम करके दिखाऊंगी। यस गाइज, आप देख सकते हो मेरे स्किन पे अभी फ़िलहाल कोई मेकअप नहीं है और ना मैंने कुछ apply किया हुआ है। और मेरे आप देख सकते हो पिंपल्स के मार्क रह चुके हैं। आप अगर आपको दिख रहा होगा, मतलब स्किन काफ़ी डल डल लग रही है, ब्राइटनेस नहीं है। और यहाँ पे मुझे ओपन पोर्स भी अगर आपको विजिबल हो रहे हो तो ये देखिए पिंपल के मार्क हैं मेरे, ठीक है। यहाँ पे भी मुझे छोटे छोटे पिंपल्स होते रहते हैं, ये देखिए। तो इनको हटाने के लिए मैं इस तरह की DIY जो है रेमेडीज़ apply कर लेती हूँ।
गाइस सबसे पहले हम हाफ स्पून जो है वो हनी ऐड करेंगे, यानी milk, raw milk and 1 spoon of rice flour और हाफ टी स्पून हम हनी ऐड कर रहे हैं। और इसमें 2 ड्रॉप्स मैंने टी ट्री एसेंशियल ऑयल डाला है। अगर आपके पास ये नहीं है, मैंने आपको बताया था, आप बादाम रोगन शीरी 2 ड्रॉप्स डाल सकते हैं या फिर जैतून का तेल भी डाल सकते हैं आप, ठीक है। एंड अगर आपको नहीं सूट करता तो आप स्किप भी कर सकते हैं, ठीक है। फिर आप इसको apply करना शुरू करेंगे, ठीक है। मैंने जस्ट face वॉश कर रखा है अपना और मैं इसको apply कर रही हूँ और ये बहुत अच्छा मास्क है, आप इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा। आपको क्या करना है, लाइट हैंड से इसको मसाज करनी है जहाँ पे आपको पिगमेंटेशन, डार्क स्पॉट्स और फाइन लाइंस, कुछ भी रिंकल्स, कुछ भी प्रॉब्लम है वहाँ थोड़ा आप ज़्यादा फोकस रखेंगे। वैसे तो आपको पूरे face और नेक पे इसे apply करना है, लेकिन अगर जहाँ पे आपको प्रॉब्लम ज़्यादा है तो थोड़ा सा आप वहाँ पे अच्छे से मसाज करेंगे। और प्लीज़ थोड़ा ज़्यादा रब ना करें, बिल्कुल लाइट हैंड से लगाएं इसको और अच्छे से सर्कुलर मोशन में मसाज करें, जैसे मैं आपको शो कर रही हूँ। ये वीडियो की स्पीड ज़्यादा है, इस वजह से आपको लग रहा है कि मैं बहुत फास्ट कर रही हूँ, बट ऐसा नहीं है, मैं बहुत स्लोली लगा रही हूँ। अगर आप ज़्यादा हार्श अपने face पे हैंड को रखेंगे तो आपकी स्किन डैमेज हो सकती है, रिंकल्स और बढ़ सकते हैं, तो इसलिए आपको लाइट हैंड से लगाना है। 15 मिनट्स के बाद जब ये लगा लेंगे आप, मसाज कर लेंगे, तो ये अपने आप ही उतरने लग जाता है। पहले आपको इसको लाइट हैंड से रब करना है, then फिर इसको आप अपने जो नॉर्मल वाटर रहता है उससे वॉश करेंगे, ठीक है। और ठंडे पानी से बिल्कुल वॉश मत कीजिएगा, क्योंकि इसमें मिल्क है तो उसमें थोड़ा सा ऑयल और घी रहता है, तो वो बिल्कुल नहीं आपके face से निकलेगा, इसलिए आपको नॉर्मल वाटर रखना है। और आप देख सकते हो गाइस कि कितना अच्छा ग्लो आ रहा है ओनली वन चीज़ लगाने से। कोई हमने फेशियल नहीं किया, जैसे बहुत सारे स्टेप्स वगैरह होते हैं, कई कई घंटे लगते हैं। ये 20 मिनट्स में आपका ये ग्लो है और वन टाइम में। मैंने भी इसको फर्स्ट टाइम ही apply किया है, तो मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ क्योंकि मुझे इन सब चीज़ों पे ट्रस्ट है। तो आप देख सकते हो मेरे हैंड्स पे भी कितना अच्छा ग्लो आ रहा है। पहले मैंने आपको शो किए थे अपने हैंड कितने डल लग रहे थे और स्किन भी कितनी डल लग रही थी। और ये मेरा नेचुरल सनलाइट पे मैंने अपनी फ़ोटो क्लिक करी थी ताकि आपको पता चले कि face पे एक्चुअल में ग्लो है। आप देख सकते हो, देखने से ही पता चल रहा है कि face पे ग्लो आ रहा है। अगर वीडियो ज़रा भी अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बाय।